विदेशों में ग्वार की जोरदार मांग, आने वाले दिनों में ग्वार में आएगी जोरदार तेजी। किसान साथियों, मैं दिनेश धाकड़, आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल best farming. किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्वार के भाव को लेकर। किसान साथियों, अभी कई देशों में ग्वार की जोरदार मांग देखने को मिल रही है। किसान साथियों, अगर विदेशों में ग्वार का निर्यात होता है तो ग्वार के भाव में कितनी तेजी बन सकती है और आने वाले दिनों में ग्वार का क्या भाव रह सकता है, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी, इसलिए शुरू से लेकर अंत तक वीडियो में बने रहिए। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित व मंडी भाव की जानकारी मिलती रहे। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्वार के भाव को लेकर। अभी कुछ दिनों से ग्वार के भाव में कोई खास तेजी देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि मंडियों में ग्वार की आवक ज़्यादा होने के कारण लेवाली बहुत ही कम देखने को मिल रही है और ग्वार की मांग भी बहुत ही कम देखने को मिल रही है, जिसके चलते किसान भाइयों ग्वार के भाव में गिरावट देखने को मिल रही है। किसान साथियों, बात करें विदेशों में ग्वार का निर्यात कब होगा और आने वाले दिनों में ग्वार का भाव क्या रहेगा। किसान साथियों, अभी कई देशों में ग्वार की जोरदार मांग देखने को मिल रही है। किसान साथियों, अगर सरकार बड़ा फैसला लेती है कि विदेशों में ग्वार का निर्यात किया जाए तो किसान साथियों फिर मंडियों में अगर ग्वार की आवक ज़्यादा भी होती है तो भी ग्वार के भाव में काफ़ी सुधार देखने को मिल सकता है। किसान साथियों, अभी तो ग्वार का भाव एक समान देखने को मिल रहा है, क्योंकि मंडियों में ग्वार की आवक ज़्यादा होने के कारण लेवाली बहुत ही कम देखने को मिल रही है। किसान साथियों, अनुमान तो यही है कि आने वाले दिनों में ग्वार के भाव में काफ़ी जोरदार तेजी बन सकती है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद है होगी। वीडियो को लाइक अपने किसान साथियों के साथ शेयर करें।